एक बार radharani अष्ट सखियों के साथ मथुरा हाट गई दधी मक्खन बेचने के लिए। रास्ते में यमुना नदी पड़ती थी, तो यमुना नदी को पार करने के लिए नाविक ढूँढने लगी और एक नाविक दिखा। उसको कहा कि हे नाविक, हे नाविक, जरा इधर आना। उनने बोला कि हाँ राधा जी, क्या हुआ? कि हमें मथुरा जाना है, तो हमें मथुरा ले चलो। तो उन्होंने कहा ले तो चलो, लेकिन शुल्क लगेगा। राधा ने बोला हाँ पता है शुल्क लगेगा, कि एक बार पूछ तो लो कितना शुल्क लगेगा। radharani ने बोला कि बताओ कितना शुल्क लगेगा। कि सोलह आना, मेरी है सुंदर नाव, इतनी सारी गोपियाँ हैं, इसमें सोलह नाव, सोलह आना लगेंगे। radharani ने बोला सोलह आना? अरे भाई एक दो आना में तो पार हो जाता है, आप सोलह आना क्यों मांग रहे हो? उनने बोला कि मुझे नहीं पता, मुझे सोलह आना ही चाहिए। तो radharani ने बोला चलो कोई बात नहीं, तीन आना ले लो। उन्होंने बोला तीन आना? अरे तीन देवता होते हैं, तीन गुण होते हैं, अगर तीन आना लगूँगा तो उनका दोष लग जाएगा। radharani ने बोला चलो कोई बात नहीं, पांच आना ले लो। चलो कि पांच पंचभूत होते हैं, पांच पंचभूतों का अगर श्राप लग गया, नदी वदी में डूब गई, मेरे तो तैराव हूँ, मुझे तो तैरना आता है, आपको कुछ हो गया तो गांव वाले तो सब मुझे ही कहेंगे कि तेरी नाव में बैठकर radharani गई थी, उनको तूने तो क्या कर दिया। radharani ने बोला ये कैसा नाविक है, ऐसा तो पहली बार देखा, ऐसा तो कोई नहीं करता है। तो radharani ने बोला चलो कोई बात नहीं, सात आना ले लो। कि नहीं, सात समुद्र का भय लगता है। radharani ने बोला कि आठ आना। ठाकुर जी ने बोला आठ आना आता ना आता ना, मतलब इससे मुझे कुछ बनाना नहीं आ रहा कि आठ आठ क्या चीज़ होती है। तो radharani ने खुद ही बोल दिया कि आठ, आठ होता है सोलह आने का आधा। तो नाविक ने बोला हाँ आधा, मैं आधा नहीं हूँ, मैं पूर्ण पुरुषोत्तम हूँ। radharani समझ गई पूर्ण पुरुषोत्तम तो ठाकुर जी ही वहाँ पे नकली भेस बना कर आए थे नाविक का। radharani ने बोला कि पूर्ण पुरुषोत्तम हो, चलो नौ ले लो। तो नौ और नौ ले लो, और नौ आने से होता है नया, मतलब नई चीज़। ठाकुर जी ने बोला कि हे radha, नौ आना, मैं नया हूँ। प्रिया जी समझ गई हैं कि ये ठाकुर जी हैं, गोपियाँ नहीं समझी हैं अभी। नया आना, मैं तो नया थोड़ी हूँ, मैं तो इतना जन्म जन्मों पुराना हूँ। सतयुग में नारायण बन के आया था, फिर त्रेता में मैं राम बना था, अब ठाकुर बना हूँ। गोपियाँ बोल रही हैं किसकी बातें कर रहा है, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा। प्रिया जी समझ रही हैं और हंस भी रही हैं। तो फिर प्रिया जी ने बोला चलो दस आना, दस आने में तो मान जा। उसने बोला नहीं मानूंगा। प्रिया जी ने बोला कितना चाहिए? कि सोलह आना दे दो। सोलह आना क्यों चाहिए? कि हे प्रिया जी, आठ आना आपकी अष्ट सखियों के लिए है और दो आने हम दोनों के लिए एक एक आना हो गया, और बाकी के छः आने किस चीज़ के लिए हैं? कि बाकी के छः आने भक्ति के लक्षण हैं। हम अष्ट सखियाँ और मैं अष्ट सखियाँ मेरा परिकर हैं, आप और मैं ईश्वर हैं, ये नाव गुरु रूपी नाव है और बाकी के छह आना भक्ति के छह, शरणागति के छह लक्षण हैं। और जब ऐसा कहा, गोपियों ने बोला कि कोई बात नहीं, इस नाविक को पकड़ो, पानी में फेंको, इसकी नाव पकड़ो और हम चलाएँगे नाव, इसको फेंको यहीं। और जैसे ही गोपियाँ ठाकुर जी को फेंकने के लिए, ठाकुर जी ने अपना वो वेश उतारा और गोपियों से बोला, हे गोपियों देखो मैं तो श्याम सुंदर हूँ। गोपियों ने बोला तो आप ऐसी हरकतें क्यों करते हैं? तो फिर उसके बाद नौका में बैठे हैं, मथुरा तो जाना भूल गए और नदी में यमुना में नौका विहार होने लगा। सुंदर नौका विहार, गोपियाँ चप्पू चलाने लगी, कुछ गोपियाँ नदी में ही तैर रही हैं, वहाँ वहाँ नदी में कमल के फूल फेंक रही हैं ठाकुर जी की और प्रिया जी के ऊपर। फिर एक दिन गोपियाँ वन में वाटिका में पुष्प तोड़ने गई, ठाकुर जी वहाँ पे आए तो गोपियाँ तो चली गई, radharani ही रह गई, अकेला छोड़ दिया radharani को। radharani ने बोला, हे श्याम सुंदर देखो फूल लाई हूँ, इन फूलों को मुझे वो करना है, सुंदर रूप में इनको सजाना है नारायण की पूजा के लिए, इनको धोऊं कहाँ क्योंकि नदी यहाँ से दूर है। ठाकुर जी ने बोला ऐसी बात है प्रिया जी। ठाकुर जी ने एक चरण का प्रहार करा, गड्ढा हो गया उसमें, यमुना नदी का पानी आ गया, उसको ही कुसुम सरोवर कहते हैं। कुसुम माने फूल, फूल धोने के लिए जो सरोवर बना उसको कहते हैं कुसुम सरोवर। Hare krishna, जय जय श्री राधे श्याम।
Radhe radhe Jaya radhe radhe Jaya radhe radhe Jaya Radha Madhava.